हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Perfect Signal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं ये सेलो कंपनी के हम इंडक्शन के बारे में। तो आइए सबसे पहले बॉक्स को ओपन करते हैं, जानते हैं इसके बारे में, इसके हर एक मोड के बारे में, कैसे किसको यूज़ करना है। तो आइए सबसे पहले हम डब्बे को ओपन करते हैं। यहाँ से हम तो ये रहा हमारा मेन यूनिट जो कि हमारा सेलो ब्रांड का इंडक्शन है। और देखते हैं हमें डब्बे में क्या मिला है। ये एक इससे रिलेटेड मैनुअल मिल जाता है और कुछ नहीं है। और ये मुझे ग्रिल करने के लिए आ, मिला हुआ है। आइए सबसे पहले हम मेन यूनिट को ओपन करते हैं। तो ये रहा हमारा इंडक्शन, जो जैसा कि आप देख पा रहे हो ये रहा इंडक्शन। और मुझे एक इसमें एक ग्रिल रैक मिल जाता है कुछ भी ग्रिल करने के लिए। तो सबसे पहले आइए हम बात कर लेते हैं इंडक्शन के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। न्यू अपडेट पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आइए जानते हैं इस इंडक्शन के बारे में। यहाँ पे आपको दिखा दें कि यहाँ पे हमें कुछ मोड्स वगैरह दिए हुए हैं, फंक्शन वगैरह दिए हुए हैं, कैसे हमको कंट्रोल करना है। और यहाँ पे आप जैसा कि सेलो ब्रांड देख रहे हो, यहाँ पे हमारा सेलो लगा हुआ है। और ऊपर की जो हम बात कर ले तो जो हम देख रहे हैं हमारी पूरी ग्लास क्रिस्टल दी हुई है, ब्लैक कलर की ग्लास क्रिस्टल दे रखी है। हमारी पूरी जो यहाँ से यहाँ तक है पूरी हमारी ग्लास दी रखी हुई है। बहुत सारे इंडक्शन में आते थे पहले, हाफ में ही हमारा ग्लास दिया होता था और हाफ में हमारा जो है वो प्लास्टिक या आ, कोई भी फाइबर का दिया होता था, लेकिन इसमें हमारा जो है पूरी फुल्ली हमारी ग्लास मेटल में सॉरी ग्लास बॉडी मिल जाती है। आपके हम इसके कॉर्ड की अगर बात बता दें तो कॉर्ड भी हमारा अच्छा खासा लंबा दे रखा है, हम कहीं भी इसको अच्छे से रख के प्लग इन कर सकते हैं। तो आइए हम जानते हैं इसके बारे में कुछ मोड्स वगैरह के बारे में, हमको कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हो, यहाँ पे हमारा पावर बटन है जहाँ की हमारा ऑन ऑफ लिखा हुआ है। यहाँ से हमारा जो इंडक्शन है वो ऑन होगा। जैसे ही प्लग इन करेंगे हमारे इंडक्शन में लाइट सप्लाई हो जाएगा, लेकिन हमारा जो इंडक्शन है वो ऑन नहीं होगा जब तक यहाँ से हम टच ना करें। आपको एक चीज़ बता दें कि ये जो हमारी यहाँ पे लगी हुई है ये हमारी बटन नहीं दी हुई है, हमारी ये टच सेंसर दिया हुआ है, अंदर में हमारा सेंसर लगा हुआ है। जैसे ही हम टच करेंगे हमारा ये जो है वो ऑन ऑफ हो जाएगा।
तो आइए आपको बताइए, यहाँ पे हमारा ऑन ऑफ बटन दिया हुआ है। यहाँ पे एक फंक्शन का दिया हुआ है कि जैसे जैसे हम फंक्शन पे ऐसे टच करते जाएंगे, हमारी जो यहाँ पे जो भी मोड्स वगैरह दी हुई है उस पर हमारा होता चला जाएगा। और यहाँ और ऊपर में जैसा आपको बता दें कि यहाँ पे स्टेप फ्राई करने के लिए हमें सिस्टम दिया हुआ है। अगर आपको कोई भी चीज़ रोस्ट करना है तो रोस्ट करने के लिए आपको ये पहले से दे रखा है। इसमें से करके आप इस मोड पे अगर करोगे तो आपका जो भी डिश बना रहे हो वो रोस्ट हो जाएगा। और यहाँ पे फ्राई का भी मोड दिया हुआ है, अगर आप कुछ भी फ्राई कर रहे हो तो यहाँ पे बस बस फंक्शन को ही ऐसे ऐसे आपको टच करते जाना है, वो सारे मोड पे होता जाएगा। यहाँ पे आपको वाटर के लिए दिया है, अगर यहाँ पे आपको वाटर बॉयल करना है या फिर हल्का गर्म करना है तो यहाँ पे इसका फंक्शन दिया हुआ है। सूप का दिया हुआ है, राइस का दिया हुआ है। तो आपको जो भी करना है आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ पे आपको बता दें कि इसमें टाइमर भी दे रखा है कि अगर आप टाइमर सेट करना चाहते हो तो यहाँ से आप आसानी से टाइमर भी सेट कर सकते हो। यहाँ पे एक चाइल्ड लॉक भी मिल जाता है, जैसे कि बहुत सारे घर में छोटे बच्चे रहते हैं, आते हैं, कुछ भी अगर टच कर देते हैं तो हमारा जो सिस्टम है वो काम करना बंद कर देता है या फिर ऑफ हो जाता है। तो उसके सेफ्टी के लिए यहाँ पे पहले से चाइल्ड लॉक दे रखा है। अगर आप चाइल्ड लॉक को प्रेस कर दोगे और चाइल्ड लॉक सेलेक्ट करके लॉक कर दोगे तो ये जो उसके बाद कोई भी आपका टच करेगा तो कोई भी इस पर इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो आइए सबसे पहले हम इसको प्लग इन करेंगे, देखेंगे, जानेंगे कैसे हमारा ये वर्क करता है। तो सबसे पहले हम इसको प्लग इन करेंगे। प्लग इन करने से पहले आपको कुछ इसके ग्लास के बारे में दिखा दें ऊपर में। जैसा आपको मैंने पहले बताया कि जो ऊपर की जो हमारी बनी हुई है पूरी ब्लैक ग्लास क्रिस्टल की बनी हुई है, बीच में हमारे इसके अंदर कॉयल लगे हुए हैं। यहाँ पे आपको कुछ लिखा भी हुआ है, ऊपर में वार्निंग हमें लिखी हुई है। तो आइए हम हम इसको सबसे पहले प्लग इन करते हैं और देखते हैं कैसे ये वर्क करता है। जैसा कि आप देख पा रहे हो गाइस, हमने इसको प्लग इन कर दिया है। यहाँ से थोड़ा हम स्विच ऑन करेंगे। ये हमारा यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ जो डिस्प्ले हमारा छोटा सा दिया हुआ है, यहाँ पे हमारा फोर डिजिट में शो करेगा। हमारा आपको इसमें बता दें कि जो हमारा मिनिमम वोल्टेज होगा वो हमारा दो होगा और दो सॉरी दो सौ होगा, और जो हमारा मैक्सिमम होगा वो दो हज़ार वाट तक ये एनर्जी कंज्यूम करेगा। तो आपको यहाँ पे लाइट आ चुका है। अब थोड़ा सा यहाँ से हम जैसे ही टच करेंगे हमारी जो ये इंडक्शन है वो ऑन हो जाएगी। तो हमने यहाँ से टच किया तो आप डिस्प्ले पे यहाँ पे देख सकते हो हमारा ऑन लिख चुका है। अब जो भी आपको यहाँ पे कुछ भी रखना है, पकाना है, तो अब यहाँ पे सारे फंक्शन की ही थ्रू जैसे जैसे आप फंक्शन पे ऐसे टच करते जाओगे सारे फंक्शन मोड्स होते जाएंगे। आपको एक चीज़ आपको बता देगा इसकी इस इस वाले इंडक्शन पे कोई भी हमारा बर्तन है, अगर किसी चीज़ का किसी भी चीज़ का बना हो, या फिर वो एलुमिनियम हो, स्टील हो, नॉन स्टिक हो, या फिर आयरन ही क्यों ना हो, हर एक चीज़ हर एक मतलब मेटल का जो भी हो इस पर बर्तन आ जाएगा। अब बहुत सारे इंडक्शन में कोई बर्तन पकड़ते हैं, कोई बर्तन नहीं पकड़ते हैं, लेकिन इसमें वैसा बिल्कुल भी नहीं है। इसमें आप जो भी चाहो बर्तन यूज़ करना वो आप आसानी से यूज़ कर सकते हो।
और और चीज़ आपको इसमें बता दें कि ये हमारा एक तरह का आप इसको आ, मिनी ओवन ही समझ लो, मिनी माइक्रोवेव ही समझ लो, पूरा माइक्रोवेव की तरह ही ये काम करेगा। बस इसके आ, कोई भी इसमें कवर नहीं है, नहीं तो हर एक चीज़ फंक्शन माइक्रोवेव का भी दे रखा है। यहाँ पे हमें ग्रिल वगैरह भी दे रखा है। आप अगर चाहो तो इसमें आसानी से बहुत सारे लोग आ, बाटी चोखा बनाते हैं या फिर लिट्टी वगैरह बनाते हैं, तो इस पर हमारी जो लिट्टी है बहुत ही अच्छे से कुक हो जाएगी। मैंने इसको यूज़ करके देखा है, मैंने बना के देखा है, खा के देखा है, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आता है। तो आप भी इसको आसानी से लिट्टी वगैरह बनाओ या फिर कोई भी चीज़ आपको आ, कोई भी चीज़ आपको फ्राई करना है या फिर कुछ भी करना है या फिर मक्के वगैरह ही भूनने हैं तो यहाँ पे आपको दे रखा है, या फिर आपको चिकन रोस्ट करना है, कुछ भी करना है तो आपको पूरा फंक्शन इसमें दे रखा है। आप कुछ भी आसानी से इसमें बना सकते हो। तो आपको आइए मैंने इसको जैसे कि कर दिया है, यहाँ से हम ऑन करेंगे। यहाँ से ये मैंने ऑन किया, यहाँ पे ऑन लिख दिया। अब जैसे हम फंक्शन पे करेंगे, ये देखिए तो हमारा फ्राई मोड पे हो चुका है। ये हमारी जो अंदर एलईडी लगी हुई है वो जल चुकी है। और ये जो हमारा धीरे धीरे है, आपको एक चीज़ और बता दें कि जो हमारे, जैसे मैंने आपको बताया कि मिनिमम 200 वॉट तक है और मैक्सिमम 2000। तो जैसे जैसे हम वॉट बढ़ाना स्टार्ट करेंगे, जो हमारी अंदर की क्रिस्टल है वो रेड होती चली जाएगी। तो अभी हमारा 200 पे है, तो आपको वीडियो में समझ में नहीं आ पा रहा है इसके अंदर की रेडनेस। तो अभी हम थोड़ा सा इसको इंक्रीज़ करेंगे इसके वॉट को और दिखाएंगे आपको अंदर का जो कॉयल है वो कितना हीट होता है और इसके हीटिंग इफेक्ट के बारे में आपको दिखाएंगे कि कितना अच्छा ये लुक भी अच्छा देता है। तो आइए हम इसको अभी 200 पे है तो थोड़ा इसको हम इंक्रीज़ करते हैं। जैसा कि मैं इसको इंक्रीज़ करके 1600 की 2000 तक मैंने कर दिया है। अब 2000 से हाईएस्ट आपका नहीं जाएगा। अगर आप वीडियो में देख पा रहे होगे तो हमारा जो क्रिस्टल है वो रेड हो हो रहा हो गया है। अभी हम थोड़ा सा अंधेरा करेंगे रूम को, तब आपको समझ में आएगा। ये देखिए जो हमारे ऊपर की, ये हमारी जो आप रेड देख रहे हो वो हमारी ग्लास रेड नहीं हो रही है, अंदर में हमारी कॉयल लगी हुई है वो रेड हो रही है। तो जब भी आप इसको करो तो इस पर बर्तन रख के ही करो, आपकी जो ग्लास है ऊपर की वो सेफ रहेगी। तो मैंने आपको दिखाया यहाँ पे ये हमारी रेड कितनी अच्छी हो जा रही है। इसको टच बिल्कुल भी ना करें गाइस, इसकी हीट बहुत तेज़ है, आपका हाथ जल सकता है। यहाँ तक पूरा आपका इसकी जो हीट की जो लपट है वो यहाँ तक आ रही है। सो गाइस जैसा मैंने आपको दिखाया इसको प्लग इन करके और आपको बताया इसके बारे में, हर एक फंक्शन के बारे में बताया। एक चीज़ मैंने आपको बताना भूल गया, यहाँ पे मैंने जैसे ही आ, करते हैं ऑन करते हैं और कोई भी मोड सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको प्लस माइनस का साइन दे रखा है। अगर आप कोई भी मोड पे किए हो, ऐसा कोई भी मोड पे किए हो, अगर आप मान लो फ्राई मोड पे करते हो, फ्राई मोड पे जैसा कि अभी है हमारा, तो वो ऑटोमेटिकली हमारा 2000 ले लेगा। लेकिन आप मैनुअली करना चाहो तो यहाँ से आप माइनस और प्लस के थ्रू घटा बढ़ा सकते हो। ऐसा नहीं है कि 2000 हो गया हमारा तो उससे कम नहीं हो सकता। यहाँ पे हमारा पहले से सिंबल दे रखा है, अगर आपको उससे कम करना है तो यहाँ से कर दिए हो, कर सकते हो, जैसा कि मैंने अभी किया है। यहाँ पे हमारा 200 है, अगर मैक्सिमम हम जाएंगे तो हमारा ये 2000 तक जाएगा।
तो यहाँ पे ये सिस्टम दे रखा है गाइस, कोई भी मोड पे करो आसानी से आप खुद से मैनुअली भी कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ पे हमने चाइल्ड लॉक दिया है, जैसे ही यहाँ पे टच करोगे हमारा यहाँ पे एल का डिस्प्ले पे हमारा एल का एल शो कर रहा है, मतलब कि हमारा ये जो है चाइल्ड लॉक हो चुका है। चाइल्ड लॉक होने के बाद अगर हम कोई भी यहाँ से अगर फंक्शन प्रेस करते हैं तो कोई भी हमारा काम नहीं करेगा, बस डायरेक्ट हमारा ऑफ हो जाएगा। तो ये रहा हमारा चाइल्ड लॉक का सिस्टम। अगर चाइल्ड लॉक है आपका, यहाँ पे अगर चाइल्ड लॉक है, आप इसको चाइल्ड लॉक को अगर आप अनलॉक करना चाहते हो तो अनलॉक आपका बस ऐसे सिंपल टच करने से नहीं होगा, थोड़ी देर आपको बस ऐसे होल्ड किए रहना है, देन आपका जो चाइल्ड लॉक है वो ख़त्म हो जाएगा। फिर आप कोई भी फंक्शन करना चाहो वो आसानी से हो सकता है। और यहाँ पे बगल में हमारा टाइमर दिया हुआ है। टाइमर आपको बता दें, यहाँ पे देखिए अभी हमारा ज़ीरो ज़ीरो है। जैसे इसको आपको इंक्रीज़ करोगे, जितना आपको सेट करना है, ये हमारा मिनट दिया हुआ है। अगर आपको बता दें कि हाईएस्ट आप कितना कर सकते हो, चार घंटे तक टाइमर लगा सकते हो। अगर आप चाहो कि चार घंटे से ज़्यादा करना है तो वो वाला सिस्टम नहीं है, चार घंटे से ज़्यादा नहीं कर सकते हो, नहीं कर सकते हो। तो यहाँ से आप टाइमर भी कंट्रोल कर सकते हो। तो ये रहा गाइज इसका फंक्शन, सारा फंक्शन मैंने आपको बताया। डब्बे पे भी इससे रिलेटेड आपको कुछ हम दिखा देते हैं, जैसा कि इस पर फ्राई भी हो सकता है, ग्रिल हो जाएगा जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, बॉइलिंग हो जाएगा। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि इस पर आप रोटी भी बना सकते हो। ये जो आपका ग्रिल रैक दिया हुआ है उसको बस आसानी से इस पर ऐसे फिट करना है, ऐसे बस आसानी से फिट करना है और इसके ऊपर आप कुछ भी रख के आसानी से पका सकते हो। रोटी भी इस पर आसानी से बन सकता है। और कुछ भी अगर आपको टोस्ट वगैरह करना हो या फिर रोस्ट करना हो तो इस पर आप आसानी से कर सकते हो। लिट्टी तो इस पर आप बहुत ही लाजवाब बना सकते हो गाइस, मैंने इसको टेस्ट किया है, बहुत ही अच्छी लिट्टी बनती है। आप आप भी एक बार इसको यूज़ करो, टेस्ट करो और बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में कि आपको कैसे आ, कैसा आपका जो डिश बना है वो बना है। तो ये रहा गाइस, ये इसके बारे में मैंने आपको बताया ग्रिलिंग रैक के बारे में। आप ग्रिलिंग रैक की बता दें तो ये पूरी स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है, आयरन की इसमें क्वालिटी बिल्कुल भी नहीं है, आपको कहीं से भी रस्ट लगने की कोई भी चांस इसमें नहीं है। और गाइस इसमें तो मैंने लगभग लगभग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी दे दी ही दी। और इसके अगर हम प्राइस की बात कर लें तो ये हमें आप डब्बे पे देख सकते हो तो हमारा पैंतालीस सौ का ये हमारा डब्बे पे लिखा हुआ है, लेकिन आप आ, लेकिन ये हमें चार हज़ार उनतालीस सौ का पड़ा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, अगर आप परचेज करना चाहो तो वहाँ से आसानी से जाके आप परचेज परचेज कर सकते हो। और एक चीज़ आपको बता दें कि इसमें जो हमारी इंडक्शन है इसमें वन साल सॉरी वन ईयर की वारंटी भी दी हुई है। बहुत ही अच्छी खासी ये इंडक्शन है गाइस, जिसको आप यूज़ करो। जैसा इसके बारे में मैंने आपको सारे इन्फॉर्मेशन दे ही दिए और तो इसमें कुछ खास दिया नहीं है। यहाँ पे आपको मैनुअल एक मिल जाता है, इसके अंदर सारी वही चीज़ बात लिखी हुई है जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया। एक वारंटी कार्ड इसमें मिला हुआ है। सो गाइज उम्मीद करते हैं ये आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। चलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Bye bye.